दोस्तों, अगर आपका लक्ष्य विश्वविद्यालय में असिस्टेंट प्रोफेसर बनना है तो आपको UGC NET का एग्जाम क्वालिफाई करना होगा। हम आपके लिए लाए हैं UGC NET Economics के दो कोर्सेज, जिसमें आपको 100 प्लस वीडियो के अलावा chapter wise notes, test series और पास ईयर के क्वेश्चन पेपर मिलेंगे। इसके लिए आपको हमारी application Vishnu ECONOMICS SCHOOL download करनी होगी। वहां पर आपको UGC NET, PGT ECONOMICS, assistant professor, UPSC ECONOMICS optional आदि 250 से अधिक कोर्सेज मिलेंगे। इसके अलावा अगर आप फ्री नोट्स डाउनलोड करना चाहें तो हमारे एप्लीकेशन के स्टडी मटेरियल में फ्री नोट्स डाउनलोड का भी ऑप्शन है। तो दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि हम आप बच्चों को UGC NET का सिलेबस कंप्लीट करा रहे हैं, उसमें आपको पढ़ना होता है Public Economics, कई जगह इसे PUBLIC FINANCE भी बोलते हैं। तो PUBLIC FINANCE के इस पूरे के पूरे हम कोर्स में अब हम आपको लेसन नंबर सेकंड के बारे में आपको बता रहे हैं। बेसिकली सेकंड चैप्टर का नाम है Regulation of Market, यानी कि इसमें आपको बताना है कि मार्केट को किस तरीके से रेगुलेट किया जाता है। देखिए, गवर्नमेंट जो है वो मार्केट सिस्टम को खाली नहीं छोड़ सकती है। इसका मतलब हमें Collusion को एक तरीके से रेगुलेट करना ही पड़ेगा, क्योंकि Collusion होने की वजह से हमारा जो वेलफेयर है उस पर असर पड़ता है और गवर्नमेंट का ऑब्जेक्टिव होता है सोशल वेलफेयर को मैक्सिमम करना। तो बच्चों, इस पूरे के पूरे चैप्टर के अंदर आपको क्या-क्या पढ़ना है वो मैं आपको वीडियो के माध्यम से बता रहा हूँ। फर्दर वीडियो आपको आगे मिलती भी रहेंगी और एप्लीकेशन के थ्रू भी आप वीडियो देख सकते हो, यूट्यूब के थ्रू भी देख सकते हो, जैसी आपकी रिक्वायरमेंट है। तो सबसे पहले आपको पढ़ना है Collusion क्या होता है, यानी कि कैसे एक फर्म में मिलकर आपस में Collusion करती हैं। इसके अलावा टाइप्स ऑफ Collusion क्या है, Collusion से किस तरीके से वेलफेयर का लॉस होता है, ये सब कुछ आपको पढ़ना होगा आपके सिलेबस के हिसाब से। इसके अलावा Collusion को किस तरीके से एंड किया जा सकता है, गवर्नमेंट किस तरीके से कंट्रोल कर सकती है, और नेचुरल मोनोपोली का केस आपको पढ़ना होगा और किस तरीके से नेचुरल मोनोपोली के केस में गवर्नमेंट जो है वो रेगुलेट करती है। यही बच्चों इस पूरे के पूरे चैप्टर में पढ़ना है। बहुत छोटा सा, अ, एक तरीके से आप कह सकते हो चैप्टर है, तो हम भी आपको ये खींच नहीं रहे। इस हमारा जो वीडियो बनाने का ऑब्जेक्टिव है वो ये बताना है कि आखिरकार आपको क्या-क्या पढ़ना है। डिटेल वीडियो हम आपको आने वाले वक्त में बनाते रहेंगे, एक एक करके बनाएंगे। तो बच्चों, वीडियो को मैं बंद करूं तो मैं आपको ये भी बता सकता हूं कि ये आप अगर हमारी एप्लीकेशन के थ्रू देखते हैं तो आपको वीडियो कोर्स मिलेगा, टेस्ट सीरीज मिलेगी चैप्टर वाइज, पीडीएफ नोट्स मिलेंगे चैप्टर वाइज पूरे मिलेंगे, इसके अलावा बुक्स मिलेंगी आपको। और दोस्तों आपको ये भी मैं बता देता हूं कि अगर आप चाहें तो हमारी एप्लीकेशन के थ्रू फ्री नोट्स भी डाउनलोड कर सकते हैं। उसके लिए आपको हमारी एप्लीकेशन के 3 डॉट में स्टडी मटेरियल का ऑप्शन दिया होगा, वहां से आप नोट्स डाउनलोड कर सकते हो। तो बच्चों, इसके अलावा हम कई और भी कोर्सेज उपलब्ध कराते हैं। तो मैं उम्मीद करता हूं कि आपको वीडियो में ये पता लग गया होगा कि क्या-क्या आपको पढ़ना है। फर्दर हम इस वीडियो को कंटिन्यू करते रहेंगे और चैप्टर वाइज आपको अलग-अलग टॉपिक आपको समझाते रहेंगे। तो दोस्तों, अगर आप UGC NET का कोर्स ज्वाइन करना चाहो तो हमारा हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम में ही कोर्स उपलब्ध है। इस वीडियो में इतना ही। Thank you.